देखिए, ज़िंदगी में जो छोटा छोटा बदलाव होता है ये आपकी बड़ी कामयाबी का हिस्सा होता है, तो बदलाव से घबराइए मत। देखिए, आज है 6 अप्रैल और आज के वीडियो में टोटल तेरह मोस्ट इंपॉर्टेंट Current affairs पर हम चर्चा करेंगे, जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक बने रहिए वीडियो में, और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल जो है इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में आप डेली और मंथली Current affairs के सारे वीडियोस देख सकते हैं हमारे प्लेलिस्ट में जाकर। तो सारे प्लेलिस्ट में जो है वीडियोज़ मिल जाएंगे आपको। और ये जो लोग हैं वो चैनल को Subscribe जरूर कर लेंगे, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक मिलते रहें, और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज का पहला प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने 4 अप्रैल 2022 को किसको जो है भारत का अगला विदेश सचिव अपॉइंट किया। तो देखिए, भारत के नए विदेश सचिव अब होंगे विनय मोहन क्वात्रा। देखिए, जो आपके विनय मोहन क्वात्रा जी हैं ये इस पद पर हर्षवर्धन श्रृंगला का स्थान लेंगे। और देखिए, जो विनय मोहन, मोहन क्वात्रा हैं ये वर्तमान में नेपाल के भारत, नेपाल में भारत के राजदूत थे, लेकिन अब ये वहाँ से हटा दिए गए हैं और वहाँ से हटाने के बाद अब ये विदेश सचिव बना दिए गए हैं। तो याद रखिएगा, विनय मोहन क्वात्रा जो है भारत के नए विदेश सचिव बन गए हैं और इन्होंने हर्षवर्धन श्रृंगला का स्थान लिया इस पद पर। अगला कि हाल ही में कौन चौथी बार हंगरी के प्रधानमंत्री बने। देखिए, आज के जितने प्रश्न हैं बहुत ही धमाकेदार हैं, तेरह के तेरह प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट है, हो सके पेपर में तेरहों छपो मिल जाए आपको, ठीक है। तो आप प्रश्नों को देखेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा। देखिए, बात हो रही है हंगरी के प्रधानमंत्री की। अभी हाल ही में विक्टर ओरबन जो है ये लगातार चौथी बार हंगरी के प्रधानमंत्री बने हैं। देखिए, यहाँ पे विक्टर ओरबन की फोटो भी आपको दिख जाएगी। देखिए, जो हंगरी के प्रधानमंत्री हैं विक्टर ओरबन, तो इनकी एक पार्टी है दक्षिणपंथी फ्राइड पार्टी। इसने कुल अंठानवे परसेंट मतगणना में कुल तिरपन दशमलव एक परसेंट मत जो है हासिल किया, यानी कि टोटल अंठानवे परसेंट वोट पड़ा, जिसमें जो है तिरपन दशमलव एक परसेंट वोट किसको मिला, विक्टर ओरबन की पार्टी दक्षिणपंथी फ्राइड पार्टी को। और इसी के साथ विक्टर ओरबन के नाम रिकॉर्ड बन गया है। देखिए, मई 2010 में प्रधानमंत्री की भूमिका संभालने के बाद से जो आपके अंठावन वर्षीय जो है जो आपके विक्टर ओरबन हैं, ये पहले से ही यूरोपीय संघ में सरकार के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले प्रमुख हैं। तो ये एक खास बात है, ठीक है। और हंगरी देश की बात करें तो इसकी राजधानी है बुडापेस्ट, मुद्रा है हंगेरियन फोरिट। अगला प्रश्न है कि क्वीन ऑफ फायर नामक पुस्तक को किसने लिखा है। तो देखिए, क्वीन ऑफ फायर पुस्तक को लिखा है देविका रंगाचारी ने। और जो ये पुस्तक है क्वीन ऑफ फायर, ठीक है, ये पुस्तक रानी लक्ष्मीबाई के बारे में है कि कैसे इन्होंने जो है एक रानी और सैनिक और राजनेता के रूप में अपने जीवन की यात्रा कंप्लीट की। और ये पुस्तक जो है इस बात का विस्तृत विवरण प्रदान करती है कि कैसे रानी लक्ष्मीबाई ने एक विधवा के रूप में पूरे राज्य पर अधिकार कर लिया और ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ विद्रोह करने के लिए क्रांतिकारी मतलब जो लोग थे उन सभी के समूह में शामिल हो गई।
तो पूरी की पूरी पुस्तक जो है रानी लक्ष्मीबाई के बारे में है। पुस्तक का नाम है क्वीन ऑफ फायर। लिखा किसने है? देविका रंगाचारी ने। अभी हाल ही में ये पुस्तक पब्लिश हुई है। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के पुलित्जर पुरस्कार विजेता कवि रिचर्ड हावर्ड का निधन हो गया? तो देखिए रिचर्ड हावर्ड जो है ये अमेरिका के एक पुलित्जर पुरस्कार विजेता कवि थे। और जबकि रिचर्ड जोसेफ हावर्ड हैं तो इनका जन्म तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को क्वीन क्लीवलैंड ओहियो संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था। और देखिए ये एक अमेरिकी कवि के साथ साहित्य आलोचक और निबंधकार और शिक्षक और अनुवादक भी थे, तो याद रखिएगा। और अगला प्रश्न है कि भारत के नए थल सेना प्रमुख कौन बने? अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको ये नाम पता होना चाहिए, नहीं पता है तो फिर आपका एक नंबर गया काम से। तो आपका एक नंबर मैं जाने नहीं दूंगा, उसको पकड़ लेते हैं अभी हम। देखिए भारत के नए थल सेना प्रमुख मनोज पांडे बन गए हैं। और जो आपके मनोज पांडे हैं ये इस पद पर मनोज मुकुंद नरवणे का स्थान लेंगे। और देखिए एक खास बात और है, ऐसी चर्चा चल रही कि मनोज मुकुंद नरवणे जो है ये भारत के अगले सी डी एस यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हो सकते हैं, क्योंकि ये पद अभी तक खाली पड़ा हुआ है बिपिन रावत जी के निधन के बाद से। तो ये खैर बात की बात है, जब वो अपडेट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। अभी याद रखिए कि मनोज पांडे जो है ये भारत के नए आर्मी चीफ होंगे और ये स्थान लेंगे मनोज मुकुंद नरवणे का। अगला है कि राष्ट्रीय समुद्री दिवस यानी कि नेशनल मैरीटाइम डे कब मनाया जाता है? तो देखिए राष्ट्रीय समुद्री दिवस को हम पाँच अप्रैल को मनाते हैं और 2022 के लिए इसका विषय है कोविड नाइन्टीन से परे सतत शिपिंग यानी कि sustainable shipping beyond COVID nineteen. और देखिए जो राष्ट्रीय समुद्री दिवस है ये पहली बार 5 अप्रैल 1964 को मनाया गया था और इस साल राष्ट्रीय समुद्री दिवस का उनसठवां संस्करण हमने मनाया। तो 5 अप्रैल को क्या मनाते हैं हम? राष्ट्रीय समुद्री दिवस। और इस साल की थीम रही कोविड नाइन्टीन से परे सतत शिपिंग यानी कि sustainable shipping beyond COVID nineteen, याद रखेगा। और देखिए हमारा आज का सातवां प्रश्न है कि हाल ही में नेपाल के प्रधानमंत्री जो शेर बहादुर देउबा जी हैं ये भारत की यात्रा पर आए थे और इन्होंने अभी हाल ही में भारत के साथ नई दिल्ली में कितने समझौतों पर हस्ताक्षर किए। अगर आप देखिए कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं पूरे भारत में, स्टेट लेवल का हो या फिर सेंट्रल लेवल का, इस समझौते को जरूर याद रखिएगा कि भारत और नेपाल के बीच में अभी हाल ही में चार समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं। देखिए अभी हाल ही में दोनों देशों के बीच में यानी कि भारत और नेपाल के बीच में हुए पहले समझौते के रूप में भारत की अगुवाई में शुरू हुए इंटरनेशनल सोलर अलायंस में जो है नेपाल शामिल हुआ है। यानी कि नेपाल जो है अभी हाल ही में इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल शामिल हुआ है पहले समझौते के रूप में।
और दूसरे समझौते में रेलवे क्षेत्र में भारत और नेपाल के बीच में तकनीकी सहयोग बढ़ाने पर समझौता किया गया है। और देखिए जो तीसरा समझौता है तो तीसरे में नेपाल को पेट्रोलियम उत्पाद आपूर्ति पर करारनामा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड और नेपाल आयर ऑयल कॉरपोरेशन के बीच में जो है समझौता हुआ है। और देखिए इसके अलावा चौथे समझौते में नेपाल ऑयल कॉरपोरेशन और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के बीच तकनीकी सहयोग के लिए हस्ताक्षर किया गया है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। और देखिए जब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा जब मिले थे दिल्ली में, तो दिल्ली में दोनों प्रधानमंत्रियों ने भारत के जयनगर और नेपाल के कुर्था के बीच में जो पहली यात्री ट्रेन सेवा है, ठीक है, और भारत की सोलू कॉरिडोर ट्रांसमिशन परियोजना है, इसको नेपाल को सौंपने और भारत सरकार के अनुदान के तहत नेपाल के टोटल दस जिलों में 132 स्वास्थ्य सुविधाओं के निर्माण की प्रगति का भी जो है अवलोकन किया गया। और देखिए दोनों देशों यानी कि भारत और नेपाल, दोनों देशों ने नेपाल में भारतीय रुपे कार्ड की शुरुआत की भी घोषणा की और रुपे कार्ड की घरेलू भिन्नता जारी किए गए सभी रुपे कार्डों का लगभग तिरासी परसेंट नेपाल में लगभग चौदह सौ पॉस मशीनों यानी कि पॉइंट ऑफ सेल मशीनों के साथ संगत है। और देखिए एक खास बात सबसे जो ये है नोट करने वाली कि भूटान, सिंगापुर और संयुक्त अरब अमीरात के बाद जो नेपाल है ये अब रुपे कार्ड को स्वीकार करने वाला भारत के बाहर चौथा देश बन गया है, ठीक है। यानी कि नेपाल दुनिया का ऐसा चौथा देश बन गया है जिसने भारत के रुपे कार्ड को स्वीकार किया है। और इसके पहले भूटान, सिंगापुर और संयुक्त अरब अमीरात जो है रुपे कार्ड को स्वीकार कर चुके हैं अपने देशों में। तो इसको याद रखिएगा। यहाँ पे जितने समझौते मैंने बताए हैं कि पॉइंट एग्जाम में एक एक प्रश्न के रूप में पूछा जा सकता है। अगला कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने सरकारी स्कूलों में हॉबी हब स्थापित करने की शुरू योजना शुरू की? तो देखिए दिल्ली सरकार ने अपने सरकारी स्कूलों में हॉबी हब स्थापित करने की योजना शुरू की है। हॉबी हब क्या है? देखिए सारे बच्चों की कुछ ना कुछ हॉबीज़ होती हैं, कोई क्रिकेट खेलना पसंद करता है, कोई गाना पसंद करता है और कोई जो है एक तरीके से पेंटिंग बनाना पसंद करता है, तो सबकी अलग-अलग पसंद होती है। तो दिल्ली सरकार ने पाठ्योत्तर गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए यानी कि एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के रूप में स्कूल के समय के बाद दिल्ली में सरकारी स्कूलों के लिए हॉबी हब जो है स्थापित किया है और ये प्रोजेक्ट सिंगल शिफ्ट सरकारी स्कूलों में लागू होगा, याद रखिएगा इसको। और देखिए दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल जी, और यहाँ के राज्यपाल हैं अनिल बैजल। राज्यपाल का नाम बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा कि दिल्ली के राज्यपाल अनिल बैजल हैं, बाकी मुख्यमंत्री का नाम तो सबको पता है।
अगला है कि April 2022 में भारत ने किस देश के साथ एक आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किया था? तो देखिए, April 2022 में भारत ने जो है ऑस्ट्रेलिया के साथ में एक आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किया था। और ये आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता जो है ऑस्ट्रेलिया को भारत के निर्यात के छियानवे प्रतिशत तक ज़ीरो ड्यूटी एक्सेस प्रदान करेगा, जिसमें इंजीनियरिंग सामान, रत्न और आभूषण, कपड़ा, परिधान और चमड़े जैसे प्रमुख क्षेत्रों में शिपमेंट शामिल है। देखिए, जो व्यापार समझौता हुआ है किसके किसके बीच में? भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, ठीक है। तो इसमें इस समझौते में जो है क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं, इसको हम थोड़ा सा विस्तृत रूप से देखेंगे। यहाँ पे देखिए पूरी डिटेल्स मेरे पास है। देखिए, ये जो समझौता हुआ है तो समझौता पाँच वर्षों में द्विपक्षीय व्यापार को बढ़ाकर कुल 45 से 50 बिलियन डॉलर कर देगा और भारत में 10 लाख से अधिक नौकरियाँ पैदा करेगा, ऐसा उम्मीद जताया गया है। और देखिए, इस समझौते के तहत ऑस्ट्रेलियाई शराब आयात और बादाम, दाल, संतरे, मैंडरिन, नाशपाती, खुबानी और स्ट्रॉबेरी सभी को शुल्क में कमी से लाभ होगा। हालाँकि संवेदनशील क्षेत्रों की रक्षा के लिए भारत ने जो डेयरी उत्पाद हैं तो डेयरी उत्पादों, गेहूँ, चावल, छोले, बीफ, चीनी, सेब, खिलौने और लौह अयस्क सहित कई ऑस्ट्रेलियाई वस्तुओं को टैरिफ में कटौती से बाहर रखा है। और देखिए, ऑस्ट्रेलिया को कोयले की शून्य मुक्त पहुँच से लाभ होगा, जो कि अब भारत में ऑस्ट्रेलिया के निर्यात का लगभग चौहत्तर परसेंट हिस्सा है और ये दो दशमलव पाँच प्रतिशत शुल्क के अधीन है। और देखिए, फाइनेंशियल ईयर 2021 में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच द्विपक्षीय वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार कुल सत्ताईस दशमलव पाँच बिलियन डॉलर था और ऑस्ट्रेलिया को भारतीय वस्तुओं और सेवाओं का जो निर्यात है ये फाइनेंशियल ईयर 2027 तक, ठीक है, कब तक? 2027 तक में जो है 20 बिलियन डॉलर और फाइनेंशियल ईयर 2035 में जो है 35 बिलियन डॉलर और 2021 में जो है लगभग दस दशमलव दस दशमलव पाँच बिलियन डॉलर से अधिक होने का अनुमान है। तो ये अनुमान भी जारी कर दिए गए हैं इस व्यापार समझौते के बाद। और देखिए, जब सौदा प्रभावी हो जाता है तो जो आपका एल एन जी यानी कि लिक्विफाइड नेचुरल गैस है, ऊन है, भेड़ का मांस है, एलुमिना है और धातु के जो अयस्क हैं उन पर करों को मिटा दिया जाएगा। जबकि जो आपका एवोकैडो, प्याज, पिस्ता और मैकाडामिया, काजू, इंसेल, ब्लूबेरी, रस्पबेरी और ब्लैकबेरी पर शुल्क जो है ये सात वर्षों की अवधि में समाप्त हो जाएगा। और देखिए, टैरिफ दर कोटा का उपयोग कपास, दाल, संतरा, बादाम और मैंडरिन जैसे उत्पादों पर कम शुल्क प्रदान करने के लिए किया जाएगा, जिसमें सीमा से अधिक मात्रा में आयात के लिए पूर्व समझौता स्तर पर टैरिफ वापस आ जाएगा। और देखिए, उदाहरण के लिए ऑस्ट्रेलिया से 1.5 लाख टन तक का जो है जो मसूर का दाल होता है, ठीक है, तो मसूर का आयात केवल 15 परसेंट कुल आयात शुल्क के अधीन होगा।
जबकि उन देशों से मशहूर आयात पर 30 परसेंट शुल्क लगेगा जिनके साथ भारत का व्यापार समझौता नहीं है। और देखिए, इस समझौते में उत्पादों को अन्य देशों के माध्यम से जाने से रोकने के लिए सख्त मूल प्रतिबंध और उत्पाद आयात में जो है किसी भी अचानक वृद्धि का प्रबंधन करने के लिए एक सुरक्षा प्रणाली शामिल है। तो ये है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो अभी हाल ही में आर्थिक सहयोग पर व्यापार समझौता हुआ था उसके बारे में कि किन किन चीज़ों पर आर्थिक सहयोग भारत सहयोग हुआ इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। और ये समझौता देखिए दो अप्रैल को हुआ था, याद रखिएगा। और दसवां प्रश्न की हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र प्रमुख एंटोनियो गुटरेस ने शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्रतिबद्धताओं पर उच्च स्तरीय विशेषज्ञ समूह में अपॉइंट किया है? तो देखिए व्यक्ति आपके हैं अरुणाभा घोष। देखिए अरुणाभा घोष हैं ये ऊर्जा पर्यावरण और जल परिषद एक जलवायु और ऊर्जा थिंक टैंक के सीईओ हैं और इन्हें जो है 2023 में भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के लिए भारत सरकार के जी ट्वेंटी वित्त ट्रैक सलाहकार समूह में जो है अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया था। और देखिए 2021 में इनको इंडोनेशिया के जी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस के लिए जलवायु और ऊर्जा पर टी ट्वेंटी टास्क फोर्स के सह के रूप में भी जो है अपॉइंट किया गया था। तो ये जो है अरुणाभा घोष के बारे में पूर्व जानकारी है। अभी रिसेंटली याद रखिएगा कि जो अरुणाभा घोष हैं इनको एंटोनियो गुटरेस जो कि संयुक्त राष्ट्र के यानी कि यूनाइटेड नेशंस के चीफ हैं, इन्होंने शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्रतिबद्धताओं पर उच्च स्तरीय विशेषज्ञ समिति में समूह में जो है अपॉइंट किया है। अगला प्रश्न कि आंध्र प्रदेश सरकार ने हाल ही में कितने नए जिलों के गठन की घोषणा की? तो देखिए अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश में तेरह नए जिले बनाए गए हैं। देखिए अब जो है आंध्र प्रदेश में कुल जिलों की संख्या छब्बीस हो गई है। तो आइए आते थोड़ा सा आंध्र प्रदेश में कौन कौन से नए जिले बने हैं। देखिए आंध्र प्रदेश में जो आपका विजयनगरम जिला है, इससे जो है एक नया जिला मान्यम जिला बनाया गया है। और देखिए अनकापल्ली जिला जो है बनाया गया है विशाखापत्तनम जिले से काटकर, और विशाखापत्तनम से काटकर जो है अल्लूरी सीताराम राजू जिला भी बनाया गया। गुंटूर जिले को काटकर जो है नया जिला पलनाडु बनाया गया है और बापटला गुंटूर जिले को काटकर बनाया गया है। कुरनूल जिले से नया जिला बना है नंदयाल, और पूर्वी गोदावरी जिले को काटकर काकीनाडा जिला बनाया गया है। कोनसीमा को पूर्वी गोदावरी से अलग करके बनाया गया है और एलूरी पश्चिमी गोदावरी जिले को काट कर बनाया गया है और श्री सत्य साई जिले को बनाया गया है अनंतपुर को काट कर। और देखिए जो आपका एन टी रामाराव जिला है ये मौजूदा कृष्णा जिले को काट कर बनाया गया है और श्री बालाजी को जिले को जो है चित्तूर जिले से अलग करके बनाया गया है और जो कड़प्पा जिला बनाया गया है इसको सॉरी कड़प्पा जिले को काट कर जो है एक नया जिला अन्नामाया बनाया गया है। तो ये तेरह नए जिले बने हैं, किस जिले को काट कर कौन सा जिला बनाया गया सारा मैंने बता दिया है। याद करना आपका काम है, लेकिन उतना डीपली एग्जाम में नहीं पूछेगा। बस याद रखिएगा कि आंध्र प्रदेश में जो है पहले तेरह जिले थे, अब छब्बीस हो गए हैं, जिलों की संख्या दुगनी हो गई है।
और देखिए आंध्र प्रदेश की बात करें तो इसकी राजधानी अमरावती है, गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन और चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश जो है इसकी स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को की गई थी। अगला प्रश्न हमारा है कि हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने तमिलनाडु में वन्नियाकुला क्षत्रिय समुदाय के लिए कितने प्रतिशत आंतरिक आरक्षण को रद्द कर दिया? तो देखिए अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने जो है तमिलनाडु में जो आपका वन्नियाकुला क्षत्रिय समुदाय है इसको जो दस दशमलव पाँच परसेंट आरक्षण मिला था तो इस आरक्षण को इसने रद्द कर दिया। क्यों किया है पूरा विस्तृत मैं आपको बताता हूँ। देखिए सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जो आपका वन्नियाकुला क्षत्रिय समुदाय है इसको जो साढ़े दस परसेंट आंतरिक आरक्षण मिला है ये समानता, गैर भेदभाव और तमिलनाडु में 115 अन्य अति पिछड़े समुदायों तथा विमुक्त समुदायों के समान अवसर के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। और ये राज्य में अति पिछड़ा वर्ग के कुल 20 परसेंट के कोटे के भीतर एक समुदाय को साढ़े दस फीसदी आरक्षण का आवंटन और इस श्रेणी में अन्य 115 अन्य समुदायों के को जो है केवल साढ़े नौ परसेंट कोटा देने का कोई विशिष्ट एवं पर्याप्त आधार नहीं है, तो इसलिए जो है इसको रद्द कर दिया गया है। अगला है कि हाल ही में महिला सशक्तिकरण और लैंगिक समानता के लिए संयुक्त राष्ट्र एजेंसी यूएन वुमन के लिए किस देश के द्वारा कुल पाँच लाख अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया गया? तो देखिए ये देश आपका भारत है, याद रखिएगा। हाल ही में महिला सशक्तिकरण और लैंगिक समानता के लिए संयुक्त राष्ट्र एजेंसी यूएन वुमेन के लिए भारत के द्वारा जो है कुल पाँच लाख अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया गया है। देखिए महिला सशक्तिकरण और लैंगिक समानता के लिए संयुक्त राष्ट्र एजेंसी यूएन वुमन के लिए भारत द्वारा कुल जो ये पाँच लाख का राशि दिया गया है, ये महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए भारत के भारत की तरफ से एक पहल है। देखिए यूएन वुमन की बात करें तो इसका मुख्यालय आपका है अमेरिका के न्यूयॉर्क में और इसकी स्थापना यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने की थी जुलाई 2010 में। तो ये थे आज के थोड़े से सभी <laughs> प्रश्न जो है डिटेल में, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, जानकारी आपने पूरी संग्रहित कर ली है। अब एग्जाम में कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा तो आप आराम से जवाब दे लेंगे। और अब जवाब दीजिए आज के सभी क्वेश्चन अपडेट का। पहला प्रश्न आपके लिए कि महिलाओं और छात्राओं को सुरक्षित परिवहन प्रदान करने के लिए आंध्र प्रदेश का पहला सी ऑटो स्टैंड कहाँ पर स्थापित किया गया, बताइए। अगला कि crunch time Narendra Modi national securities crisis नामक पुस्तक को किसने लिखा है, बताइए। और नेक्स्ट है कि हाल ही में भारतीय वायुसेना ने भारतीय वायुसेना की किस हेलीकॉप्टर के द्वारा 60 साल की शानदार सेवा के उपलक्ष्य में 2 अप्रैल 2022 को हाकिमपेट के वायुसेना स्टेशन में एक सम्मेलन आयोजित किया, बताइए। और अगला कि चौंसठवें वार्षिक ग्रैमी अवार्ड में सॉन्ग ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसे दिया गया, बताइए। और पांचवा कि 350 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं, नाम बताइए।
और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी प्रश्नों के सही उत्तरों की। देखिए का पहला प्रश्न था कि हाल ही में मणिपुर सरकार ने स्पोर्ट डिजिटल एक्सपीरियंस सेंटर शुरू करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो देखिए, मणिपुर की सरकार ने यह समझौता सैमसंग के साथ किया था। अगला है कि हाल ही में किसने tap to pay unified payment interface की सहज सुविधा लाने के लिए नई कार्यक्षमता यूपीआई के लिए टैप टू पे लॉन्च किया है? तो इसको गूगल पे के द्वारा लॉन्च किया गया है। और तीसरा था कि हाल ही में किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने वाल्ट डिजिटल ग्राहक जुड़ाव और पुरस्कार कार्यक्रम शुरू किया? तो इसको शुरू किया है H D F C Ergo ने। और चौथा था कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने 2022 से 27 की अवधि के लिए नवीकरणीय ऊर्जा नीति को मंजूरी दी? तो इसको मंजूरी दी है कर्नाटका ने। और देखिए, पांचवा था कि हाल ही में प्रधानमंत्री ने किस राज्य में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लाभार्थियों के लिए पाँच दशमलव दो एक लाख घरों का उद्घाटन किया? तो देखिए, ये राज्य मध्य प्रदेश है। और इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।